स्टूडेंट, हम अभी तक मैंने तैरना सीखा जो चैप्टर पढ़ रहे थे, उसके दो वीडियो पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं। अब उसके आगे का समझेंगे। यहाँ की मिट्टी दूसरे जन्म में सोना हो जाती है और यहाँ कपड़ा कम पहनिए तो महाजन और ना पहनिए तो देवता हो जाइए। काशी के बारे में ये कहावत प्रसिद्ध है कि यहाँ की जो मिट्टी है उसको बारे में कहा जाता है कि अगले जन्म में, दूसरा जन्म जब होता है तब वो सोना सोने की हो जाती है। और यहाँ अगर हम कम कपड़े पहनते हैं तो उनको महाजन कहते हैं और जो नहीं पहनते हैं तो उनको देवता कहते हैं। इस तरह की एक कहावत वहाँ पर प्रचलित है। यहाँ गंगा का वही महत्व है जो सरकारी कागजों पर साइन का, विवाह में नाइन का तथा रेलवे में लाइन का। यहाँ पर गंगा नदी का बहुत अधिक महत्व है। उसका महत्व उसी प्रकार है कि किसी भी प्रकार के सरकारी काम जो कामकाज जो होते हैं, गवर्नमेंट के जो भी काम होते हैं, उसमें जितना एक बड़े ऑफिसर की सिग्नेचर का हस्ताक्षर का जो महत्व होता है, उस वही महत्व यहाँ पर गंगा का है। वैसे ही जैसे विवाह में नाइन, मतलब विवाह में एक नाई आती है, नाई आता है, नाइन आती है, जो सब काम करते हैं, बुलावा वगैरह देने वगैरह का सब काम जो करती हैं, या व्यक्ति जो पुरुष आते हैं वो पुरुषों के बाल काटना वगैरह ये सब जो काम करते हैं उनका जो विवाह में ना उनका होता है। वैसे ही जैसे रेलवे में लाइन का मतलब रेलवे में अगर लाइन नहीं होगी तो रेल कैसे चलेगी, इसलिए लाइन का सबसे ज़्यादा महत्व है रेल के लिए। इस तरह गंगा के किनारे रहकर तैरना जानना भी जरूरी था, इसीलिए गंगा के किनारे रहने वालों को तैरना आना यह भी आवश्यक है। ये वहाँ के लोगों को कहा जाता है, अगर जिसको तैरना नहीं आता तो वो उसके लिए बहुत शर्म की बात होती है। इसलिए कहा गया है कि गंगा के किनारे रहते हैं तो उसको तैरना भी आना ही चाहिए। सभी का आग्रह था, जोर था, दबाव था कि मैं तैरना सीख लूं। मैंने निश्चय किया तैरना सीखूंगा। अब कवि को भी ऐसा ही हुआ, कवि के को कहा गया लेखक को कि आपको तैरना नहीं आता तो ये जरूरी है, आप गंगा के किनारे रहते हो और आपको तैरना नहीं आता। तो उन सब लोगों ने कहा उनसे कि तुम तैरना सीखो। सभी लोगों ने उन पर जो दबाव बना बनाया कि तुमको तैरना जरूरी है, तैरना सीखो, तैरना आना चाहिए। तो उन्होंने भी मन बना लिया कि अब मैं भी तैरना सीखूंगा। अब मैं गुरु की खोज करने लगा। अब वो तैरना सीखने के लिए कि तैरना सिखाने वाले गुरु की खोज करने लगे कि कौन तैरना उनको सिखाएगा। कविता वही ऊंची जिस पर दिमाग की सीढ़ी चढ़ ना सके। अब यहाँ पर गुरु के लिए जो कि वह गुरु के बारे में बताया जा रहा है कि गुरु की महानता के बारे में या गुरु किस प्रकार अपने काम में पारंगत होना चाहिए, कि उसको महारत हासिल हासिल होना चाहिए अपने जिस काम में जो वो सिखाने जा रहे हैं, चाहे वो तैरने वाले गुरु हो चाहे कोई भी गुरु हो। तो वहाँ बता रहे हैं कि कविता वही सबसे अच्छी है जिस पर दिमाग की सीढ़ी चढ़ ना सके, जिसको पढ़ने पर हम लोग जो समझते हैं उसको, तो हमको वो समझ में आए कि कितनी बारीकी से उसको लिखा गया है, कितनी बारीकी से उसमें किसी चीज़ के बारे में बताया गया, चाहे प्रकृति के बारे में या किसी के बारे में कविता में लिखा है वो समझ में आए। और डॉक्टर वही बड़ा जिसका पुर्जा कोई पढ़ ना सके, और वो डॉक्टर को भी महारत वैसे ही हासिल है कि वो जो राइटिंग होती है डॉक्टर की, हमने देखा है जो दवाई के पर्चे जो बनाकर देते हैं, वो उस पर्चे में जो दवाइयाँ लिखते हैं, वो नाम हम पढ़ ही नहीं पाते। वो केवल दुकानदार ही जो मेडिकल शॉप वाले हैं, वही पढ़ पाते हैं। तो वही डॉक्टर को सबसे अच्छा समझा जा रहा है कि जिसकी राइटिंग समझ में नहीं आ रही है। हमारे नगर में एक व्यायाम के महापंडित थे। उनके शहर में एक व्यायाम करवाने के लिए, कसरत कराने के लिए एक महापंडित थे। बड़ा नाम था उनका। लोगों का कहना था कि यह दिल्ली में डुबकी लगाते थे तो आगरा आकर निकलते थे। उनका बहुत नाम था, वो बहुत फ़ेमस थे वहाँ पर कि वो जब नदी में डुबकी लगाते, तैरते थे तो वो आग, अपने दिल्ली में अगर डुबकी लगाते हैं तो वहाँ से सीधे वो आगरा आकर ही बाहर, पानी के बाहर निकलते थे। तब तक पानी के अंदर ही वो तैरते रहते थे। मुझे इस पर विश्वास कम था। अब लेखक जो है उनको इस बात पर इतना विश्वास नहीं हो रहा था। ऐसा कैसे हो सकता है? हाँ, दिल्ली से मथुरा आ सकते थे। दिल्ली से मथुरा पास पड़ता है तो दिल्ली से मथुरा आना वो समझ सकते थे, परंतु दिल्ली से आगरा काफ़ी दूर है। इस पर उनको विश्वास नहीं हो रहा था। जल पर उनका प्रभाव असीम था, मतलब पानी पर उनका प्रभाव, मतलब उनका, उनकी पकड़ जल में तैरने के लिए उनका जो महारत थी वो बहुत अधिक थी। उनका प्रभाव उस पानी पर, वो पानी को पूरी तरह से अपने वश में कर लेते थे और फिर तैरते थे। उनके चेले भी देश विदेशों में ख्याति प्राप्त कर चुके थे। चेले मतलब उनके शिष्य, जो जिनको उन्होंने तैरना सिखाया था, वे लोग भी देश विदेशों में जाकर बहुत प्रसिद्धि पा चुके थे, नाम कमा चुके थे। यूँ तो वे आसन, प्राणायाम या तथा उनके शारीरिक कसरतों के उस्ताद माने जाते थे। वैसे तो उनको आसन के लिए, प्राणायाम के लिए और शरीर की जो कसरतें होती हैं, शरीर को फिट रखने के लिए जो व्यायाम होते हैं, उसके लिए उनको महारत हासिल थी और उनको उसी के लिए गुरु माना जाता था। परंतु तैरना तो उनके लिए वैसा ही था जैसे मच्छर के लिए मसहरी में घुस जाना। उनको, परंतु वो इतने अच्छे से तैरते थे, तैरने में उनको इतनी महारत हासिल थी कि एक मच्छर जो बारीक से बारीक छोटे से छोटे छेद में से घुसकर निकल आता है, ऐसे वो तैरते थे। छोटी छोटी मतलब कम जगह में से भी वो तैरकर निकल जाते थे। मैंने उन्हीं से तैरना सीखने के मेरे प्रस्ताव का स्वागत किया। मैंने सोचा कि मैं भी उन्हीं से अब तैरना सीखूँगा और मैं उनसे अपना जो प्रस्ताव है मैंने उनके सामने रखा कि मुझे तैरना सीखना है। पाँच मिनट तैरने के लाभों पर भाषण भी दिया। अब उन्होंने पाँच मिनट तक गुरुजी ने तैरने के जो रूल्स हैं, उसके जो नियम हैं, कायदे हैं, किस तरह तैरना चाहिए, किस तरह खड़े होना चाहिए, इन सब के बारे में गुरुजी ने पहले उनको भाषण दे दिया, समझा दिया अर्थात। दो अवसरों पर मुझे जाना पड़ा कि भाषण की बीमारी बहुत व्यापक है। अब दो बार जब वो जहाँ पर भी अपना तैरना सिखाने के बारे में जहाँ पर भी कुछ बताते थे, अपना भाषण देते थे, वहाँ लेखक को दो बार जाना पड़ा, परंतु उनको भाषण सुनना बहुत बोर लगता था, परंतु उनको जाना पड़ा।
उनको यह एक भाषण जो है वो एक बीमारी की तरह लगता था, जैसे रक्तचाप मतलब ब्लड प्रेशर की बीमारी की तरह। मैं समझ गया कि संसार से सारे रोग दूर हो सकते हैं, देशों की आपसी लड़ाई बंद हो सकती है, चंद्रमा पर धान की खेती हो सकती है, किंतु भाषण देना बंद नहीं हो सकता। अब लेखक को ये बात समझ में आ गई कि कोई भी व्यक्ति जो भाषण देता है या जो भी कुछ शिक्षा देता है तो वो जो एक बार शुरू होते हैं बोलने के लिए तो काफ़ी समय तक बंद नहीं होते, काफ़ी देर तक वो बोलते रहते अपने विषय पर, समझाते रहेंगे, बताते रहेंगे और पता नहीं कहाँ कहाँ से उस विषय से अलग हटके भी दूसरी, दूसरे विषय पर चले जाते हैं, दूसरे टॉपिक पर चले जाते हैं, फिर वापस आ जाते हैं और उसको समझाते ही रहते तो उनको समझ, उनने, उन्होंने जो लेखक ने ये बात बताई कि दो देशों में अगर आपसी लड़ाई है तो वो खत्म हो जाएगी, चंद्रमा पर लोग खेती करने लग जाएँगे, धान बोने लग जाएँगे, परंतु भाषण देना कभी बंद नहीं होगा। सब कुछ हो सकता है, सब उल्टा हो सकता है, सब काम हो सकते हैं, सब बड़े से बड़े जो लड़ाइयाँ हैं ये सब बंद हो सकती है, परंतु भाषण देना बंद नहीं हो सकता। भाषण में उन्होंने तैरने के जितने लाभ बताए उतने किसी विटामिन से संभव नहीं। अब भाषण में उन्होंने तैरने के विषय में, तैरने के विषय से लेकर संबंधित बहुत सारी चीज़ें उनको बताई, बहुत सारे उसके लाभ बताए कि उससे क्या-क्या लाभ है हमारे लिए, जो किसी विटामिन में भी नहीं हो सकते, ना किसी इंजेक्शन से, ना मंत्र से। मतलब वो जो लाभ उन्होंने तैरने के बताए, ना वो किसी आपको विटामिन से मिलेंगे, ना कोई किसी प्रकार का कोई दवाई का इंजेक्शन लगा लो उससे भी नहीं मिलेंगे, ना ही आप किसी भी प्रकार के कितने भी अच्छे मंत्र पढ़ लो उससे भी आपको वो तैरना नहीं आएगा। मतलब उससे जो लाभ मिल रहा है वो नहीं मिलेगा। उन्होंने कुछ लेना स्वीकार नहीं किया, उन्होंने अपनी दक्षिणा में कुछ भी लेना स्वीकार नहीं किया। तैरने की शिक्षा देने में उनका एकमात्र उद्देश्य देश की सेवा थी। तैरना जो शिक्षा है, तैरने की जो शिक्षा देना था, वो अपने शिष्यों को तैरना इसलिए सिखाते थे जिससे उनके देश का नाम हो, उनका देश आगे नाम कमाए। युवकों को देश सेवा के योग्य बनाना था। यहाँ के हमारे देश के जो युवक हैं, जवान पीढ़ी है, उनको अपने देश की सेवा के योग्य बनाना उनका प्रमुख लक्ष्य था। शांति में, युद्ध में, यात्रा में, प्रेम में तैरने का महत्व ही नहीं, उपयोगिता भी थी, जिसकी सूची यहाँ देना आवश्यक नहीं है। उन्होंने बताया कि शांति में, युद्ध के समय, यात्रा में या प्रेम में तैरने का महत्व बहुत ही नहीं, उपयोगिता भी थी। मतलब महत्व ही नहीं है उसका, उपयोगी भी है, जिसकी यहाँ पर सूची मतलब जिसके बारे में बहुत सारा आगे उसके आगे बताना उन्होंने जरूरी नहीं समझा। शनिवार का दिन था, मई का महीना और पाँच बजे संध्या का समय। अब एक दिन लेखक जो है घाट पर पहुँचे। शनिवार का दिन, शाम के पाँच बज रहे थे, शाम का समय था और मई का महीना जब बहुत गर्मी होती है तो मई में पाँच बजे भी बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, बहुत तेज़ धूप होती है। गंगा के तट पर पहुँचा, वे गंगा के तट पर गए। मेरे भाभी गुरु वहाँ उपस्थित थे। उनके जो गुरु थे जिन्हों, जिनसे वो शिक्षा लेना चाह रहे थे तैरने की, वो भी वहाँ पर थे। और भी दो तीन शिष्य जिन्हें तैराकी कला में पारंगत होना था, और भी दो तीन वहाँ पर उनके शिष्य थे, छात्र थे जिनको तैरना सीखना था। वहाँ जांघिया पहने घाट पर मौजूद थे। मतलब तैरने के लिए एक विशेष प्रकार का जो पहनावा, स्विमिंग की ड्रेस होती है, वो पहनकर वो वहाँ पर घाट पर खड़े हुए थे। जानकारी के लिए बता देना आवश्यक है कि वाराणसी में गंगा के किनारे सड़क से जल तक पत्थर की सीढ़ियाँ बनी हैं। ये यहाँ पर बता रहे हैं कि वाराणसी जो शहर है वहाँ पर गंगा के किनारे पर जितने भी हैं वो सड़क से लेकर तो वो जो गंगा का किनारा है वहाँ तक लाल रंग के पत्थरों से सीढ़ियाँ बनी हुई है। जैसे पुराने ज़माने में रोम थिएटर होते थे, जैसे पुराने ज़माने में एक ये थिएटर जैसे होते थे कि बहुत सारी सीढ़ियाँ बनी रहती थी, लोग ऊपर बैठ के देखते थे और बीच में एक बहुत बड़ा सा ग्राउंड होता था, जो भी होता था वहाँ पर बैठ, वहाँ पर फ़िल्म चलती रहती थी, वो जगह होती थी, पर्दा लगता था या जो भी जिस तरह से भी फ़िल्में, फिल्माई, फ़िल्में दिखाई जाती थी, वैसा थिएटर होता था कि सीढ़ियाँ ऊपर तक बनी हुई होती थी। मंच के चारों ओर सीढ़ियाँ बनी रहती थी, मतलब बीच में मंच होता था वही जो मैंने बताया, और उसके चारों ओर सीढ़ियाँ नीचे से ऊपर तक बनी होती थी, जिन पर साधारण लोग बैठकर तमाशा देखते थे, जिस पर सभी साधारण लोग जो है, जो भी व्यक्ति होते थे, जनता होती थी, वो बैठकर वहाँ पर तमाशा देखते थे। पानी के ऊपर सीढ़ियों पर बैठकर लोग मालिश कराते हैं, हजामत बनवाते हैं। सवेरे बारह महीनों और गर्मी के दिनों में संध्या को भी यहाँ युवक और युवती, बालक और बालिका, वृद्ध और वृद्धा एकत्र रहते हैं। यहाँ पर पूरे समय, पूरे बारह महीने लोग इकट्ठे होते हैं। बहुत सारे लोग वहाँ सीढ़ियों पर बैठते हैं, गंगा के किनारे अपनी मालिश करवाते हैं, कोई अपनी दाढ़ी बनवाता है, बाल कटवाता है, और ऐसे ही वहाँ पर बहुत सारे लड़के, लड़कियाँ, बच्चे और वृद्ध व्यक्ति जो हैं वहाँ पर पूरे टाइम बारह महीने शाम के समय इकट्ठे रहते हैं। उसका वाराणसी में इसका वही महत्व है जो कोलकाता में चौरंगी का, मुंबई में चौपाटी का, लखनऊ में हजरतगंज का और दिल्ली में कनाट सर्कस का। अब यहाँ पर वाराणसी के महत्व के बारे में बताया। जैसे जैसे अलग अलग शहरों में उनके वहाँ के किसी मुख्य स्थान का महत्व है, वैसे ही वाराणसी में इस गंगा तट का महत्व है। जैसे कोलकाता में चौरंगी, वहाँ पर यह स्थान है जिसका बहुत महत्व है। कोई भी व्यक्ति जो भी वहाँ घूमने जाएगा वो यहाँ पर अवश्य जाएगा। मुंबई में चौपाटी, लखनऊ में हजरतगंज और दिल्ली में कनाट सर्कस, ये सब जगह ऐसी है जहाँ जा, जाने पर वहाँ उसे देखे बिना कोई भी वापस नहीं आता है। मतलब ये चीज़ें इन शहरों को फेमस बनाती है। इसके आगे का वीडियो हम अगली बार करेंगे।